सब्सक्राइब कीजिए इन्फराटेक यूट्यूब चैनल को बिल्कूल फिरी और बैल आइकन दबाएए हमारी लेटस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए अईलो फ्रेंड्स वेलकम टू इंफराटेक Youtable चैनल इनफराटेक Youtable में आपका बहुत बहुत स्वागत है तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को Let's Get Started इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं इंडियन मार्केट में एक नए स्मार्टफोन लॉंच के बारे में Zioxx मुवाइल ने अपना लेटेस्ट स्मार्टफोन लॉंच कर दिया है उस स्मार्टफोन का नाम है Zioxx Astra Star यह स्मार्टफोन 5,899 रुबीज में लॉंच किया गया है और यह स्मार्टफोन देशबर के बड़े रेटेल स्टोर पर खईदने के लिए अविलेविल है Zioxx Astra Star में 5 इंच FWBGA डिस्पले है जिसका स्क्रीन रिजॉलूशन 854P x 480P दिया गया है इसके साथ इसकी स्क्रीन पर 2.5D कर्वड गलास भी दिया गया है इस डिवाइस में 1.3GHz quad core processor दिया गया है और इसमें 1GB RAM और 16GB internal storage दिया गया है जिसे microSD card के जरिए 32GB तक expand किया जा सकता है यह स्मार्टफोन dual sim support करता है कैमरे की बात करें इस स्मार्टफोन में तो LED flash के साथ 5MP का autofocus rear camera दिया गया है वही front में selfie और video chatting के लिए 5MP का front camera भी दिया गया है यह स्मार्टफोन 4G voltage support करता है और Xeox का यह handset 21 traditional languages को support करता है इसके अलावा इस phone में Android 7.0 nougat दिया गया है और इस phone की battery 2350 mAh की दी गई है यह phone black और blue color variant में अविलेविल होगा connectivity के लिए इस phone में Bluetooth, GPS, Wi-Fi, FM Radio और Micro USB, OTG जैसे features दिये गई है तो phone जिस price range में हुआ है launch उस price range के साबसे features इतने खास नहीं है क्योंकि काफी और भी phones हैं जो इस price range में काफी अच्छे features देते हैं एक्जाम्पिल Xiaomi Redmi 5A तो अगर फिर भी आप इसको खरीबना चाहते हैं तो खरी सकते हैं फिलाल इस वीडियो में इतना ही उम्मीद करते हैं आपको इस वीडियो समझ में आ गया होगा तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो जरूर इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूले क्योंकि हम आपके लिए इसी टाइप की और इससे ज़्यादा इंट्रेस्टेड डेली वीडियो लेकर आते रहते हैं तो थैंक्स पर वाचिंग इस वीडियो थैंक्स